अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अपना प्यार्प लिफा जेशना करें तो मोई है अपना प्यार्प येश ये वेज ब कि अजर लिफान धूरूर्व और चजरूर्वा करें तो जरिया है विपए गारव तो ये विजिए. मेरा नाम है करन अबरोय, मेरी उम्र 28 साल, बहुत एक कम उम्र में मुझे बहुत सारे पैसे कमाने का शौक चड़ गया था, मेरा बाप हमेशा मुझे से कहता था कि बेटा, मेहनत और एमानदारी से कमाई जाने वाली रोजी रोटी की खुश्बू ये लग होती है, मगर मुझे इस खुश्बू से क्या मतलब, मुझे तो मतलब था, कम मेहनत से कमाई जाने वाले, ठे सारे, बहुत सारे पैसो से, क्या आपने कभी पांच घंटों में पांच करोड रुपए कमाए है मैंने कमाए है कैसे वो तो आप चल्दी ही चान जाएंगे ओ सुने के कंगना है सौदा एक जैसा दिल देना दिल लहना है सौदा एक जैसा ओ सुने के कंगना है सौदा एक जैसा दिल देना दिल लेना है सोदा एक जैसा आँखों ने सजाई सुने सबने बहार के दिल कर बैठी रहा हूँ संग दिल दार के माही वे बसा जो तू मेरे दिल में उस सचना बसी जो मैं देरे दिल में उस साता एक जैसा दिल देना दिल लेना है सोदा एक जैसा आहियार माहियार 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 दिल ही में हार बैठी सोने दिल दार पे बारी बारी जाओं मैं तो अपने दिल दार के प्यार पे बसा जो तू मेरे दिल में उस सजना बसी जो मैं तेरे दिल में है सादा एक जैसा दिल देना दिल देना है सादा एक जैसा है सादा एक जैसा है सादा एक जैसा क्या बात है आज तुम इतने अपसेट क्यों हो कुछ नहीं जिसके पास पांच करोड हार्ट कैश हो और सर पर इतनी बड़ी जिमेदारी वो अपसेट तो हो गई पांच करोड हाँ तो क्या तुमें नहीं पता था कि मेरे पास पांच करोड हार्ट कैश हैं तुम क्या समझी कि मैं गाउं जा रहा हूं नहीं, मेरे पास सुबा से पूरे पांच करोड हार्ट कैश है और मुझे उसे आज रात तीन बजे से पहले किसी भी तरह विक्रम जी के यहां डिलिवर करना है और ये सुल्दान भाई का ओर्डर है ये सुल्दान भाई सारे खत्रे वाले काम तुम्हें क्यों करने को देते हैं क्यूंकि ऐसे कामों में सुल्दान भाई को सबसे ज़्यादा भरोसा सिर्फ मुझी पर है समझी? Are you sure, विक्रम? तुम्हें सच मुझे ये सब करना है? What are you talking about? तुम बागल हो गई हो क्या मैं जो कुछ भी कर रहा हूं बिल्कुल सही कर रहा हूं समझी क्या वो वो सुल्तान के लिए काम करता है वो सुल्तान का अदमी तो क्या हुआ सुल्दान, सुल्दान को पता चले का तो, तो क्या हुआ, मैं भी तो सुल्दान के लिए काम करता हूँ, सुल्दान का फोन आएगा तो हम बता देंगे कि मुकदम यहां कभी आया है नहीं, सिंपल, सुनो, सुनो, बोलो, सुनो, वो, वो मर जाएगा, मरता है तो मर जाने दो, हमारे लिए पाच करव तो छोड़ कर जाएगा हो लेट्स दो इट अगर इसको नहीं मारते तो पांच करोड कहां से आते ये पांच करोड हमारे अच्छे फ्यूचर के लिए हैं ये पांच करोड मेरे लिए नहीं हम दोनों के लिए हैं समझे अब क्या कुछ नहीं होगा मैं इसको गावने के दिजाम करके आता हूँ अगर सुल्तान का फोन आए या किसी और का फोन आए तो उठाना मत ठीक है विक्रम मुझे लगता है ये जिन्दा है अरे इंपॉसिबिल यार नहीं ये जिन्दा है अरे जिन्दा है अरे जिन्दा आए उर MARICO NE misschien प्योने हुआ कि धुझे ए्ष्ट हुआ हुआ एब बोड़ा में दो कि अाया में आ है कि तो पलुथ इ gens विए एईनाता आउ phải firma यद सर्फ दिश्राष्श तो prioritा फिख झाल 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 फजो स्टपको वह हूए लृट रख रख प्ला investments जम हालो हालो आईशमा, मकादाम कोई फोन आया क्या? नहीं, उसका कोई फोन निया या हुड है झाल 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 विक्रम विक्रम सुल्टान भाई से बाद करो कहीं उनको उनको उम पर शक्त ना हो जाए प्लीज जी सुल्टान भाई क्यों यहाँ फोर उठाने में इतनी देर क्यों ने सुल्टान भाई थोड़ी आख लग गे थी मुकादम पहुच गया क्या नहीं अभी तक नहीं पहुचा कमाल है अब तक तो मुकादम को तुझे पैसा रिलेवर करके वापेश लॉटाना चाही था मैं भी यही सोच रहा था कहीं वो रेश्मा के पास तो नहीं चला गया सुल्टान भाई ख़ड़ो सुनिया कैसी है ठीक है सुल्टान भाई यार एक बार बताओ तू सोनिया के साथ शादी कप कर रहा है देगो मिया जितनी जल्दी हो सके शादी कर डालो यह तो सोनिया ही है जो तुम्हें जेल रही है कई मैं उसकी जगा होता ना कब तक तुम्हें उपर पहुँचा दिया होता क्या सुल्टान भाई आप भी मेरी लड़व है शोड़ो जब मुझा आदम आजा तो मुझे कॉल करना समझे पिक्रम का यह कहना है कि मुझादम अभी तक वह नहीं पहुचा है और वो तुम्हारे पास हो सकता है तुम्हारा क्या कहना है रेश्मा सुल्टान भाई मुझादम मेरे पास आया जरूर था लेकिन वो दो घंटे में वहां से चला गया मेरे इसाब से तो अब तक विक्रम भाई को पैसे देकर वापिस आ जाना चाहिए था रेश्मा कहीं तुम मुकादम को कोई अकल तु नहीं दे रही हो सुल्टान भाई मैं आप सिपंगा कैसे ले सकती हो बलकि मैं तो खुदी डरी हूई मुकादम के लिए क्यों भे राशिद तुझे क्या लगता है भाई मुझे लगता है बंदर गुलाटी मार रहा है भाई खुलाटी मार गया बंदर तो ठीक है अगर कल तक मुकादम का कोई ख़बर नहीं आया तो हम सब चल कर विक्रम के फार्म पर सुनिया के हाथ का बना हुआ खीर खाएंगे ठीक है हलो हाँ जान मैं तो बस यहां रास्ते में हूँ पता नहीं मैं जब शहर से निकला था तब तो कोई बारिश नहीं थी पता नहीं मैं कितना स्लो डाइवर हूँ कैर कोई बात नहीं अब से मैं कुछ पांचे गंटों में तुमारे शहर में पहुंची जाऊँगा I love you bye see you take care well well welcome good oh oh f**k अब यार क्या हो एग गाड़ी को अभी तो ठीक चल रही थी प्रॉप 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 अब इसका तो हॉस्पाई फट गया अब इस नाटे दा सड़क पर में मेकानिक को कहां से लाऊं हमेशा मेरे क्यों लगते हैं यार कर दूप आप अब इस नाटे कर दो विव प्रॉप हो इतनी सुनसाध जगा पर वाम हूस सारी की सारी लाइट सौन है जैसे क्यों क्यों दिवाली हो बिजली बचाओ भाई जरूरत है कोई दिखाई तो नहीं दे रहा घंटी बचाओ बैटा घंटी चल भई घंट भाउन प्लीज किसी फरिष्ट से दर्वाजा कुलाना जो फोरहन मेरी मजब करने को Tयार ओजाए प्लीज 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 गौड प्लीज दोंट तेल में किस घर में कोई नहीं है biliyor तेल्एख्ट प्लीज प्लीज गौड प्लीज दोंट Test तेंग गॉड़। मैंने तो सोचा इस घर में शाय सिफ फूद ही रहते होंगे मैडम मैडम प्लीज मुझे गलत नहीं समझीगा मैं एक बहुती शरीफ आपी हूँ एक्चुली मैडम मेरी गाड़ी आपके घर के थोड़ी दूर में खराब हो गई है और मेरा फोन का नेटवर्क भी काम नहीं कर रहा रात भी बहुत हो गई और आज पास कोई मेकैनिक भी नहीं है मैंने आपका घर देखा और मुझे लगा कि ये एक फरिष्टे का घर है इसलिए मैं यहां चलाया यही सोच कर कि शायद आप मेरी थोड़ी सी मदद कर दें देखे मैडम मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ मैं आपको डिस्टरब करना नहीं चाहता था लगता है मैडम आप मुझे गलत समझ रही है मैं स्मूच मैं जानती हूँ के आप एक नहायती शरीफ आदमी है Mr. Karan Obray Oh my God You are kidding me Sonia Khanna Sonia Khanna नहीं Sonia Sharma मैं शादी शुदा हूँ Wow I really don't believe this Look at you now आज पूरे चार सालो के बाद मिल रहा हूँ मैं आपको College की graduation के बाद से तो गायब ही हो गई थी आप गायब नहीं हो थी इसलिए कि तुम मुझ से जूनियर हो और मैं तुम से चार साल सेनियर वो इसी नियर लड़की के बीचे हम भागते थे आज वो एक शादी शुदा औरत है वाओ अच्छा तो तुम भी इसका मतलब उस लिस्ट में शामिल थे अरे कौन नहीं था बोलो और बताओ तुमारी शादी कब हुई और कौन है वो खुश्यसीव बहुत हैंसम दिखता है क्या पहले तुम आराम से बैट जा फ्रेश अप हो लो मैं तुमें थोड़ी देर में विक्रम से मिलाती हूँ अच्छा वो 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 तुमारा भाई कैसा है कॉलेश में तो बहुत रोब था उसका नाम मतलब उसका चार साल हो गए मेरी उससे बात नहीं हुई अच्छा तुमारी कॉलेज में गफ्रेंट थी क्या नाम था उसका नेहां हां नेहां क्या हुआ उसका बस कुछ नहीं अगले महीने मैं उससे शादी कर रहा हूं अभी रास्ते में उसी से मिलने जा रहा था और रास्ते में गाड़ी खराब हो गई बस और फिर तुम से मुलागात हो गई वारे देस्टिनी पुरानी आदे ताजा हो गई हाँ जो होता है अच्छे के लिए होता है तुम आराम से बैठो मैं विक्रम को उपर से बुलाती हूं क्यों विलेन को बुला रही हूं यार तुम बिल्कुल नहीं बदले विकी देखो गर में कुछ आया है organic 雪 विक्रम टूजे मैंना किया था नैस गर में किसी को दाखल मत होने देना सुल्तान भाई कभी शिक वह अपने आदमियों के साथ घर में आ सकते हैं हमारी लगा सकते हैं इतने बात सुमिए आती तेरे वो तुम और तुम्हारे गुंडे दोस्तों से कई स्यादा बहतर है वो मेरे कॉलेज का पुराना फ्रेंड है और मुझसे कई साल छोटा भी वो तो बस बस सचानक उसके गाड़ी घर के बाहर खराब हो गई और वो घर के अंदर चलाया मदद मांगने के लिए और मैंने उसको पहचान लिया और उसको एंटर्टेंग कटिया बस ओके चुप हो जाओ और तुमने बिना सोचे समझे बिना सोचे समझे मुझ पर हाथ उठाया विकी, डोट टाच मी तुम तुम अपनी टेंशन अपने तक क्यो नहीं रख सकते विकी क्या मैंने कहता ये सब कुछ तुमें कान ने के लिए प्की मैंने कहता आइ सोनिया तुमें ये बात सम्झनी चाहिए कि घर के बीचे लाश बड़ी हुई है तुम्हें इस तरह से घर में किसी को आने देना नहीं चाहिए वैंसे हमारे सिंगापूर के टिकेट भी दो आने वाले हैं, Sonia. I'm sorry, Sonia. I'm sorry. Please, चलो मुस्कुरादो. मुस्कुराओ ना, please. अब तो मुस्कुरादो. चोड़ाना. चलो, मिलते हैं उसके. करन, करन, this is Vikram. करन, this is my husband. Hello, sir. I'm Vikram. I'm Karan Abroyd. ये करन है, मेरा पुराना कॉलेज का फ्रेंड. Thanks. करन, जल्दी से मुझे बताओ, तुम क्या लोगे? चाई, कॉफी, या धंड़ा? Sonia, अगर एक गप कॉफी मिल जाए, तुम मज़ा आजाए. मुट तो मेरा भी है. चलो, कॉफी पिला दो. अच्छे, तुम लोग बैटकी गप पे लड़ाओ, तब तक मैं तुमारे ली कॉफी ला दी हूँ. तो करन, तुम ही हो. जो कॉलेज में, सोनिया पर मरा करते थे. जी, मैं क्या? पूरा कॉलेजी सोनिया पर लाइन मारा करता था. सर, मेरा यकीन कीज़े, पूरा कॉलेज सोनिया पर मरता था. और आपकी सोनिया अपनी खूप सूरती से लोगों को मेनिपूलेट और ब्लैक मेल किया करती थी अगर सोनिया को कभी भी किसी भी चीज की जुरत होती तो उसके पास उसको पाने के लिए उसकी खूप सूरती का हथियार होता था और तो हर सर आपकी सोनिया अपने एक्जाम के पेपर्स भी कॉलेज के प्रोफेसर को मनिपलेट करके लीक करवा देती थी अपने प्रोफेसर केमपस अच्छा चोड़िए वैसे आप काम क्या करते हैं जी मैं स्टॉक एजिंट हूं और सुल्तान कॉर्पोरेशन के लिए काम करता हूं क्या हुआ कोफी सोनिया सुना तुमने आपके करन भी सुल्तान कॉर्पूरेशन ने काम करते हैं के सुल्तान कॉर्पोरेशन के लिए काम करता हूं अलकाइदा के लिए नहीं कैसा अजीब तिफाक है मैं भी सुल्तान कोपरेशन में काम करता हूँ एज चीफ अकाउंटेन वाव लगता है मुझे मेरी जिन्गी के सारे बड़े जटके आज ही मिलने वाले हैं वार कोइंसिदेंस यार इस्क्यूज मी वन मिनिट आउ सोनिया, कम विद मी क्या हो रहा सोनिया तुमने सुना, उसने क्या कहा मुझे एक बात बता तुम भी सुल्तान कोपरेशन के लिए काम करते हो और वो भी बावजूद इसके तुम दोनों आज तक एक दूसरे से मिले नहीं सोनिया सुल्तान भाई के लिए हजारों लोग काम करते हैं इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं उन सब से मिलता रहा हूँ अच्छे सब चोड़ो सोनिया मुझे लगता है कि सुल्तान भाई को हमारे उपर शक हो गया है इसलिए उन्होंने को हमारे उपर नजर रखने के लिए बेजा है नहीं नहीं इसको में कॉलेज के जमाने से जानती हूँ ये बिल्कुल बुंदू है क्यर विक्रम तुम वाके ही नहीं जानते इसको हो सकता है मैं घलत हो I don't know मगर सोनिया ये करन हम दोनों के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकता है प्लीज जितनी जल्दी हो सके इसको यहां से निकालो प्लीज सोनिया ट्राइटो अंडिस्टेंड हमारी सिंगपूर की टिकेट कभी भी डिलेवर हो सकती है मेरी बात को समझने कोशच करो किसी भी तरहां से इसको भाहर निकाल के पहको I'm upstairs रशीद जी यह विक्रम का फार्म होस कौन से इलाके में है करना लोड हनुमन टेकरी के बाजू में तु जानता है पोलिस इंचार्ज कौन है नंबर है उसका मैं जानता हूं से उसका नाम है राम सिंग राम सिंग फोन नंबर है उसका जी भाई लगा नंबर बात करवा राम सिंग से बहुत आरामी है भाई मैंने कुछ पूछा इसंगा नंबर राम् सिंग्टा रहां मैंने कुछ बहाँ कि एक एक बात बताओ कि तुम सुल्तान कॉपरेशिन में कब से काम कर रहे हूँ एक्चली वो मैं कुछ यही कुछ दो यही कुछ दो सालों से बड़ी अजीब बात है कि तुम दो साल से सुल्तान कॉपरेशिन में काम कर रहे हो और तुम उस कॉपरेशिन के चीफ एकाउंटन से नहीं मिलें हां मेरा मतलब है मेरे पती विक्रम से बस ऐसे ही हां कि आल भी बैक कि नमस्कार नमस्ते मेरा नाम सीरेर इस्पेक्टर राम सिंग है क्या मैं विक्रम साब से बात कर सकता हूं जी आप साब इस वक्त गबराए नहीं वैसे हर शरीफ इंसान को मिलने उसके घर पर खड़ा हो पुलीस वाला तो जाहिर है वो गबराही जाएगा गबराए नहीं ऐसे कोई बात नहीं है आये आये कमिन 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 चलो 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 जी मैं करन जाहर जी नहीं करन अब्रोई जी आपको देखकर मुझे ऐसा क्यू लगता है कि हम पहले भी कभी मिल चुके हैं आप लाइफ में कभी जेल गय हैं जी नहीं मेरा मतलब है मेरा वास्ता आम तोर पे मुझेरमों से पड़ता है तो मैंने सुचा अगर आपको याद आए कि हम मिल चुके हैं तो हो सकता है आप मुझेरम हो और मैंने आपको पकड़ा हो इस ओके रिलाक्स करें आपको जोकिंग Mr. Vikram? Yes, officer. I am Vikram. Okay, I am Ram Singh, Senior Inspector from Serika. Nice to meet you. Nice to meet you too. तो बस यही था कि मेरी दूद इन्वे हैं यहां पोस्टिंग हुए तो मैं घर घर जा रहा हूं अपना परिचे कराने आप Yes, sir. तो Mr. Vikram, आपको अच्छी तरह मालूम होगा कि यहां पर कितने उचे लोगों के बड़े बड़े फार्म हाउस हैं और चोरी की वारदातें बढ़ती जा रही हैं कोई भी आपकी प्रॉबलम हो, प्रीज, इफ यू, डून्ट माइंड, ओके? यह मैंने कार्ड है, रख लीजे, ओके? Thank you, officer. ठीक है, मैं चलता हूँ. अरे, नहीं नहीं, कॉफी या चाय? अरे, ठीक है, कहीं अगर खाना खाना होगा, तो आप ही क्या खाऊंगा? आप लगे रहे हैं. Thank you, good luck. Anytime. Mr. Karan, तुम्हारी तस्वीर मेरे ओफिस की दीवार पर टंगी हुई है. Singh, इसको जीप में डालो. मजाग कर रहा था. See you guys, have a nice evening. चलो. बड़ा अजीव ओफिसर था. तुमने अभी तक विक्रम को मारा भी नहीं. और तुम डर रहे हैं? जिस काम के लिए है, उसे जल्दी से मुकमल करो. सुल्दान भाई के प्लान के मुताबिक, एकाउंटेंट मुकादम यहां पे पैसे छोड़ कर जाएगा. और विक्रम और मुझे वो पैसे लेकर जलंदर कमलेश भाई के घर पहुचाने थे. क्योंकि गाड़ी में अगर कोई देखता मुझे और विक्रम को हस्बेंड और वाइफ समझ कर शक नहीं करता और काम असानी से हो जाता. मगर आप कहानी कुछ और है. प्लान कुछ और है. यह पैसे लेकर हम दोनों यहां से निकल जाएंगे. यह प्लान हम दोनों के लिए काफी अच्छा है. अगर तुम मेरे साथ हो तो तुम सोचते बहुत ज्यादा हो. मैं उपर जा रही हूँ. विक्रम वाश्रूम में है. जैसे ही वो वाश्रूम से बाहर आएगा. मैं उसे सेड्यूस करूँगी और और चब हम विस तर पे होंगे, तुम पीछे से आखे उसके सर पे वार कर देना. मैं पेटरूम का दर्वाजा लॉक नहीं करूँगी. मैं चाहती तो तुमसे गन मंगवा सकती थी. लेकिन नहीं. गन से आवाज बहुत आती. बैट का इडिया जाद अच्छा है. और हां, प्लीज करने. पूरी ताकत से वार करना. निशानत चूक न जाए. देखो करन. हम दोनों की सिंदकी का सवाल है. इसकी बाद मैं और तुम कहीं दूर चली जाएंगे. टकतीर का खेल देखिए. मैं भी सुल्तान कॉर्पोरेशन में काम करता हूँ. और विक्रम भी. सोनिया मेरी कॉलेज की सीनिर थी और मेरी फ्रेंड थी. कर एक दिन सोनिय सुल्तान भाई से मिलने उनके आफिस आई विक्रम अमेरिका में था किस्मत से मेरी मुलकात सोनिय से सुल्तान भाई के आफिस में पूरे चार सालों बात हुई फिर क्या था हम दोनों एक दूसरे के करीब है और हमारे प्यार की शुरुआत हुई और फिर और फिर शुरुआत हुई एक खतरनाक प्लैन की और बेचारे विक्रम को तो इस बात का अंदाजा ही नहीं था वो अब तक तो यही सोच रहा था कि वो और सोनिया मुकादम को मार कर पांच क्रोड लेकर सिंगापूर भाग जाएंगे करण विक्रम ने मुकादम को मार दिया है पांच को गार्टन में दफन कर रहा है तुम्हें यहां आने के लिए इतना वक्त क्यों लग रहा है वाइट इस टेकिंग यू सो लेट बेबी वाइट इस टेकिंग यू सो और मुझे इस आदमी की चुंगल से बचाओ लीज और सुनो अपनी गाड़ी को मेरे घर से दस मिनट की दूरी पर बाग करना और गाड़ी से उतरते ही गाड़ी का हॉस पाइप निकाल देना ताकी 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 में क्याने को पता ना चले और उसे लगे कि हॉस पाइप सच मुझ खराब है अपनी पुझतख प्यून के वर मनुद एक हॉस न जा सफस्टकी के वर में के थाओ कर दो क्या बाद है बड़ी अजीब नजरों से देख रही हूँ I know हमारी शादी होने वाली है तो क्या मैं अपने होने वाले हस्बेन को प्यार नहीं कर सकती हूँ और वो प्यार मुझे कौन सोन्या प्लीज मुझे कौन देगा Please stop it, Sonia, please Please, Sonia, ऐसा मत करो तुभी तो कि मैं रटूर्ड नहीं कर सकता, Sonia, please घुग रप्लीज Don't do this, try to understand Please, Sonia Sonia, Sonia Please, I'm having come on, let's go to bed oh god I'll let you go to bed Do you love me, do you need me, do you feel me, do you love me like I love you baby तेरे रूप की दूप पागे, फेरे सोह सोह अर्मा जागे पहलू में तेरे आगे, सारे दर्दो गम दूर भागे क्या जादू है यह, क्या जादू है यह, क्या जादू है यह, तिर प्यार का All your love is can't dispel on me, तिर प्यार का Love is real, that ain't no fantasy, I need you, I need you that I adore I want you to be mine, now forever more, ever more I feel you, I breathe in you, breathe in heaven, I see in your eyes I feel you, I need you, I need you, Ivä Index ओफ क्या जादू तेरा मुझे पे चला ये जिस्मों चा तेरा हुआ तेरे रूप की धूप पाके सोई सोई अर्मा जागे पहलों में तेरे आके सारे धर्दों कम दूर भागे क्या जादू तेरे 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 क्या जादू तेर क्या जादू है क्या जादू है क्या जादू है क्या तिरे प्यार का आपर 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 तुम्हार दुस्के अवार तूम्हार दोस नीचे बठा है आपर उसने तुम्हे सादम देख लिया तो I love you it's not good I love you to die एald हाँ इpping जह प्रूम बल नह एक और मार. क्या? एक और मार ना? कहीं तुम पागल तो नहीं हो गई हो? तु तु अपने आपको रैंबू सोज़ता है कि तेरे एक ही वार से ये मर जाएगा कहा ना एक और मार? तेधन दे ना? अब देख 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 कैसे मारते हैं देखाँ देखाँ कि अब धेख एसे क्या देख रहे? यह मैने तुम्हारे और अपने अच्छे फ्यूचर के लिए किया है करन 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 क्यापनेट कॉलो क्यापनेट में से पैसो का बैग निकालो और नीचे करने नीचे लाउंच में लेके जाओ को लो क्यापनेट करन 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 खाज़ भूले कि आथ से लिए भोर को खाज़ कि जुड खाज भोर को तो है! विक्रा? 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 वह भोर को खुड़ गूज़ ऑज़। पर शब दूए। विक्रा ओकाथ। विक्रा मालाव क्यो I love you Vikram. I really love you. I really love you. I really love you. क्या आपने कभी पांच घंटों में पांच करोर रूपए कमाये हैं? मैंने कमाये हैं. Vikram? कमाये हाँ BIG CROW में! इक्र! है? यहीं से मेरी जिन्दगी के वो पांच घंटे शुरू होते हैं, जीने में कभी भूल नहीं सकता. कहते हैं कि शेतान के सबसे बड़ी चालबाजी, यही है कि वो दिखाई नहीं देता. लेकिन इन्हीं पांच घंटों में मैंने शेतान को रूबरू देखा था. किसी ने ठीकी कहा है, खिलालच, पैसा, नशा, धोखा, कतल और और औरत, यह तमाम चीजें जिन्दगी को हसीन और खुबसूरत बना देती हैं. उस राथ, विक्रम को मार डालने के बाद, मुझे क्या पता था, कि मेरी जिंदगी एक नया यूटन लेने वाली है. मुझे ख्रशपर प्रीय को मुझे ख्रशपर रख्राव्राईा, अशा, विक्राणी को हमुझे ख्रशपर राशे चीजें जिएूदा थार लेक्र हैं. करन, I love you. I love you, करन. Please love me. Please love me, करन. करन, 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 करन तो उसको उसको भी मालूम होने तो प्लीज लव मी प्लीज लव मी लव मी लव मी वी मी लव मी लव मी माँ ब्रणियमे I'll make you scream out loud From day to night Just one kiss And you're so gonna die I'm the power of love Give me the way I'm sinh shokhiyo ki aahat hume Beheke beheke si Tazakat hume Mujhe vakt hai Mujhe se hai jahau Gusm hai Hali te me aau Mujhe se hai da se kau Shuru haa Shuru haa Sinh shokhiyo ki aahat hume Baha ki baha ki si Tazakat hume Mujhe vakt hai Mujh se hai jahau Gusm hai Shuru haa Shuru haa Shuru haa Shuru haa Shuru haa Mujhe dekh ke chan chamakta hai Look into my eyes I'm gonna make you fly Gonna get you Beating for my life Oh yeah Mujhe dekh ke surat chalta hai मुझे देख के चान चमकता है देखे जो भी मुझको अमद होशी में जो में जीतेगा वही जो मेरे कदबों को जो में अमसन शोखियों किया है क्यों मैं बहकी बहकी सी तजा करते हो मैं तुझे मक्त है तुझे से है जहाओ उसम है हर दिल में यहाओ है मुझ से हाय दासता हमुआ है हमुआ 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 रेंड़ कहीं रेंड़ रेंड़ कहीं सुल्तान भाई तो नहीं कितना तरते हो तुम तुम वा कही बच्चे हो मेरे छोटे से लावा गुट इविनिंग मेडम क्या मैं विकरम जी से मिल सकता हूं माई साल एस्पी फ्रॉम मैटसन टूरें ट्रेवल विकरम जी ने सिंगापूर के लिए दो टिकट बुक करवाई थी वही डिलिवर करने आया हूं मैं ओ तो आप अब आये हैं बहुत ही घटिया सर्विस है आपकी सुबह से आपका इंतजार हो रहा है मैडम और इस बात के लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूं मगर क्या गरूं मैडम आपका अगर शहर से इतनी दूर है के पहुचने में ये टाइम लग गया है ठीक है आप टिकेट्स दीजिए मैडम साहिन मैडम आपके नई विकरम जी के विकरम जी के साहिन क्योर का विकरम से मिल शकता हूं क्यों आप विकरम से क्यों मिलना चाहते हैं अगर मेक शाओ यद्ध रॉयद शोर्व टाइथ पलेस शोर आया क्या हुआ? कौन था? ट्राइवल एजेंट है. सींगापूर के टिकेट्स लॉाया है. विक्रम से मिलना चाहता है. मेटेसं, तूसेन, ऌसें ट्राइवल से? सिंगापूर के टिकेट्स लेंके? हमँँँँ. तो प्राब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि वो विक्रम से मिलना चाहता है ओ नो मैं विक्रम बन कर उससे मिलने जाओंगा Are you sure? हम, hundred percent जी, बताईए क्या बताऊं आप मुझसे मिलना चाहते थे मुझे क्यों मिलना था आप से आप ठीक तो हैं, मैं ही हूँ विक्रम शर्मा आप ठीक हैं, विक्रम जी को मैं पर्सनली जानता हूं कई बार हमारे से टिकट बुक करा चुके हैं अरे, मैं तो यूही मजाग कर रहा था I am not Vikram मैं जरा भी Vikram को बुला कर लाता हूं क्या हूँ वो विक्रम को पर्सनली जानता है उसने विक्रम को देखा है अब हम उसे विक्रम से कैसे मिलवाएंगे अब हमें विक्रम को सिंदा करना पड़ेगा हम् इत्व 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 सोरी आप इत्नी देर हो गई है आपको तो पता ही है कि वो कितने पूजा पाट में कितना बिलीव करते हैं और वो वैसे बहुत ज़्यादा स्प्रिश्वल भी है तो आज के दिन वैसे भी किसी से बात नहीं करेंगे तो अब जिद कर रहे हैं उनसे मिलने की तो मैं भी मिलवा देती हूँ लेकिन ज्यादा बात नहीं कर सकते बिल्कुल बात नहीं कर सकते आईए ना कोई बात नहीं चलिए आप वो देवी मा का जाप कर रहे हैं जी ओ आइम सो सॉरी मुझे नहीं पता था नहीं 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 ऐसी कोई बात नहीं है अगर आप विक्रम जी से बात करना चाहते हैं तो आप उनसे बात कर सकते हैं लिकिन वो आपकी बात का आपको जवाब नहीं देंगे तो बात कीजी ना कीजी ना आप कहें तो एक बार जाके मैं उनको हेलो बार देता हूं कीजी अगर इसने कोई प्राप्रम किया तो इसको भी यही मार देंगे नमस्कार विकरम जी मुझे माफ कीजिए मैं आपके द्यान को बंग कर रहा हूं आपके कहें मुताबिक मैंने सिंगाबुर की दो टिकेट्स आपके ढ़र देलिवर कर दी हैं जैसे यह आपका द्यान पूरा हो जाए तो रिक्वेस्ट की आपसे कि वो टिकेट्स प्रीज आप चेक कर लें बिलकुल हो जाएगा, बिलकुल हो जाएगा आप बिल्कुल फिक्र ना करें अच्छा आप ये बताईए कि आप क्या लेंगे चाय, टी, कॉफी या कुछ और बताईए ना, फिल अठोम थैंक यू मेडम, अब मुझे चलना चाहिए थैंक यू सर्व बिल्कुल हो जाएगा, हो जाएगा कहीं तुम पागल तो नहीं हो गई हो ये क्या तरीका हुआ वो दूर से विक्रम को देखकर चले जाना चाह रहा था और तुमों कि तुमने उसको विक्रम के पास भेज़ दिया ये क्या खेल खेल रही हो सोनिया वाट आ यू अप्टू वाट यू गॉन इंसेन सोनिया इस गर में पांच क्रोड़ पे हाट कैश है और साथ में दो लाशे है एक लाश पिछे गार्डन में दफन है और दूसरी मारी आउका के सामने और आउका क्यों पॉसिबल समझ गई तुम क्या हुआ ऐसे पत्थर बनके क्यों घड़ी हो पागलो की तरह अस्पी रही हो मैं क्या कुछ गलत बोल रहा हूं तुम्हे फो गॉद सेख सोनिया कुछ बोलो तुमने भी तुमने भी तुमने भी तुमने भी मुझ पर हाथ उठाया विक्रम की तरह तुमने भी मुझ पर हाथ उठाया विक्रम की तरह तुमने मुझे विक्रम की तरह थाप पर मारा इतनी सोर से सार तुमने भी तुमने भी हुँ अछ़ागे दुबारा नमस्कार नमस्कार बाफ कीजिएगा मैं आपको फिर से तकलीफ देने के लिए हाजिर हो गया हूँ नहीं नहीं कोई बात नहीं एक्चुली मैं अपना रूटीन राउंड अप कर रहा था तो मैंने देखा कि आपके घर के बाहर एक गाड़ी खड़ी है सुबह से खड़ी है शायद वो मिस्टर विक्रम की है क्या नहीं सर वो मेरी गाड़ी है खराब है शायद उसका होसपाइप भड़ गया है अच्छा आप क्या यहीं पे रहते हैं जी नहीं सर मैं दिली में रहता हूँ किसी काम के सिलसिले में जलन दर जा रहा था रास्ते में गाड़ी खराब हो गई और इत्ते फाक से इनके घर के पास आरुकी मैंने हेल्प कि उमीद में इनका दर्वाजा कटकट आया और किसमत देखिये यह घर सोनिया का निकला जो मेरी कॉलेज की बहुत पुरानी दोस्त भी है हाव नाइस हाव नाइस विक्रम जी कहीं दिखाई नहीं दे रहें विक्रम वो वो अक्चली वो वो शेहर गया अपने किसी दोस्ते मिलने के लिए कल सुबह तक आजाएंगे आइसी लेकिन गाडी तोन की यहीं पर खड़ी है वो वो अक्चली क्या है के वो वो अपने किसी अपने किसी दोस्त के साथ गये है दोस्त के साथ गये है ओके कमाल है यह बड़े अच्छी किसमत है आपकी मिस्टर करन विक्रम जी जो नहीं है यहाँ पर चलिए आपकी गाड़ी का इंस्पेक्शन कर लेते हैं देखते हैं कि आखिर क्या खराबी है उसमें मैं भी कभी गभार मैं कैनिक होता हूँ हो सकता है मैं ही ठीक कर दूँ आई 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 चलिए कि आपको इतना पसीना क्यों आ रहा है कि मिस्टर करन आप तो ऐसे डर रहे हैं जैसे आपने किसी का खुन किया है आई एए बहुत अपने बुन अबनत स्टायल तो देखो अबे चूती यह अंदर बैठ एक उसे कुछल कर्णार ढोइब थे हीज़े कहि कुछत किवे दो कि मिञ्टर भी बंच्छर के में ये तो स्टार्ट हो गई क्योंकि ये गारी खराब थी ही नहीं इसका कोई हाउस पाइप भटा नहीं था इसका पेटरॉल पाइप निकल गया था एनीवे मैंने तो समझा इसका हाउस पाइप भट गया अब जा सकते हैं थैंक्यू वेरी मच जो आपके गाड़ी को इंस्पेक्टर कर रहा था तो मैंने देखा कि उसका पेट्रल पाइप अच्छा खासा हाड है इसका मतलब यह है कि वो पाइप निकला नहीं था बल्कि निकाला गया था ओ पता नहीं मगर मेरा वक्तो जाय हुआ ना थेंक्स एनिवेज ओफिसर ओके हमें जितनी जल्दी हो सके यहां से निकलना पड़ेगा लगता है उस पुलिस वाले को हम पर शक हो गया है क्या बात है जनाब बड़ी गहरी सोच में हो पता नहीं राजवीर मुझे ऐसा लग रहा है कि इस घर में या तो कोई कांड हो चुका है जितनी जल्दी हो सके पैसे लो टिकेट्स लो और निकलो यहां से क्या लगा है तुमने इस लेट्स नौट वेस टाइम वह समय तुमें बाद में बताऊंगा तो खोपड़ी पे जयादा जोर नहीं देते हैं सिधा अंदर चलते हैं पहले इस लाश को में किसी तरह ठिकाने सब्सक्राइब करें जल्दी कम आन होगा जिल्दी कम आन होगा है अलो माफ कीजिएगा मुझे ऐसा लगता है कि आपके घर में कुछ यह गरबढ़ है पुरे घर की तलाशी लो लेकिन यह आप अपने आपको क्या समझते हैं पुलीस ऑफिसर होने का हर्गेज यह मतलब नहीं कि आप किसी के घर में घुसकर इस तरह तलाशी ले हेलो ऑफिसर तलाशी किस बात की तलाशी काहे की तलाशी मैं भी कानून जानता हूं कोई वारेंट है आपके पास ए चुप रहे कानून की आँख बस बहुत हो गया तु आप बीच में नहीं आ सकती समझी ऑफिसर साहब यह शरीफ लोगों का घर है क्रिमिनल्स का नहीं ओ शरीफ लोगों का घर है या बदमाशों का यह तो च्छान भीन के बाद मालू होगा हाँ हाँ चलो कर लीजे करते हैं यह मुझे अपना काम करने देयां समझा चलो बालको को टो इंसाइड एंद चेक दियर यू अन दे राइट फिर उपर देखेंगे सर यहां पैग है उसे खोल के देखो क्या है उसमें सर इसमें तो पैसे पड़े है सर यहां तो लाश पड़िये लाश ओ मैं गॉट यह तो विक्रम की लाश है शिट यह तो विक्रम जी की लाश है आप लोगों ने उसको मार दिया क्यों ओ अब मैं समझा उनको मार के यह पैसे लूट कर फरार होने के चक्कर में थे राइट वो तो मैं एन वक्त पे आ गया वरना आप तो रफू चक्कर हो जाते I don't believe this you you plan this you plan this नहीं इंस्पेक्टर साब आप आप बिल्कुल गलत समझ रहें आप बिल्कुल गलत समझ रहें इंस्पेक्टर साब आपको पता है यह यह आदमी खूनी है इसने मेरे पती विक्रम सिंगा खून किया है और इसने मुझे डराया किया अगर मैं अपनी जुबान खूली तो यह मुझे मार डालेगा पागल हो गई है क्या यह मेरे पती का दोस्ता और यह मुझे मार कर और पैसे लेकर यहां से भाग जाना चाहता था इतने में आप आगर यह जूटी है यह जूट बोल रही है सर यह जूट बोल रही है बिल्कुल भी नहीं जूट सर यह जूट बोल रही है सर यह बहुत बड़ी दो के बास है सर मैंने तो इसके पती को जुर्फेह की बार मारा था मगर इस साली चिनाल ने अपने पती को मेरी आखों के सामने बार-बार मरने के बाद भी मारा था सर सर एक औरत नहीं ये एक बहुत बड़ी चुड़ायल है सर शीज़ ब्लड़ी साइको वेच बस करोई सर मेरा यखीन की जो मेरे सामने विकरम जी की लाश है और तुम दोनों इस लाश के पास हो समझे जो कुछ कहना है कोट में आगे कहना आइम अरेस्ट यू राइस्ट यू राइस्ट यू इस रोमिय को उठा के ले जाओ नहीं सर नहीं स्पेक्टर साब आप बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं अच्छा तरी तरी तो जाओ नहीं सर्फित आप अच्छा फिर नहीं प्लान में शामिल ओने का खबरदार बहुत बड़ी गल्ती करें आप लोग छोड़ा मुझे चोड़ो इसे रोमियो बनने चला था बड़ी आई अपने आपको जस्टिफाई करने वाली तेरे लिए तो लेड़ी कॉंस्टिबूल को बुलाना पड़ेगा समझी ये क्या है अबे तू भाई है कसाई वो तुमारा भाई कैसा है कॉलेज में तो बहुत रोप था उसका आपको देखकर मुझे ऐसा क्यों लगता है कि हम पहले भी कभी मिल चुके हैं इतनी जोर से थपर मारते अब क्या करता बेहन मुझे ये भी तो दिखाना था कि मैं असली पुलिस वाला हूँ खेर ये बाते चुड़ो ये बताओ प्लान क्या है सबसे पहले विक्रम की लाश को कहीं ठिकाने लगाना होगा तु मुझे ये बता तेरे आदमी करण के साथ क्या करने वाले हैं पूजा करेंगे उसकी अरे बहना मैंने अपने आदमियों को बीस बीस हजार रुपे दिये हैं उसको ठिकाने लगाने के लिए उसकी फिकर बिलकुल मत करो तु मगर तुम ये बताओ कि उसकी गाड़ी का क्या करें उसकी गाड़ी को यहीं पड़े रहने दो सुल्तान भाई किसी भी वक्त यहां पे आता होगा वो करण की गाड़ी को पहचानता है वो यही समझेगा कि विक्रम और करण ने मिलकर प्लानिंग की और पैसे लेकर भाग गए क्या बात है क्या बात है लोमुरी की खोपड़ी है तेरी शबाश अच्छा ये बताओ कि इस बैग के पैसे का क्या करें पैसे पैसे हमें फिलाल यहां पे छोड़के जाने पड़ेंगे ऐसा करते हैं पैसो वाला बैग फ्रिज के पीछे चपा देते हैं सबसे पहले विक्रम की लाश को ठिकाने लगाते हैं गाड़ी की डिक्की में विक्रम की लाश टाल कर उससे ठिकाने लगाते हैं, सीधा शेहर, शेहर से एरपोर्ट, एरपोर्ट से सीधा, सिंगापॉर विक्रम बड़ी मुश्किल से मरा है अच्छा, वैसे लगता है कुछ बॉडी बिल्डर के टाइप का कि अच्छा, से लग़ी का लुब में मुश्व्षा छलवी कि एरbelsके लुब से लुब टकाने हैं की है क्रत्राई में सवाल के... यह... यह क्या? तुम क्या समझेते? मैं पांच करोड रुपया तुमारे साथ बांटने वाली हो? मैं तो तेरा भाय हु सुनिया सागा नहीं, सो तेला मैं पांच करोड़ा यह... मैं पांच करोड़ा यह... मैं पांच करोड़ा मैं पांच करोड़ा यह... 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 करोड़ा यह... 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 यह.... सुनिये, मैं आभी भी कह रहा हूँ भाई, अगर तुम लोग मुझे छोड़ दो, किसी को कानो कान खबर नहीं होगी, आखिर क्या मिल जागा तुम लोगों को मुझे मार कर, सिर्फ 20,000 रुपए एक आदमी को, अगर तुम लोग मुझे छोड़ दो, तो मैं तुम लोगों को एक लाग दूँगा, चारों के चारों को, पूरे चार लाग रुपए, सोचो मत मेरे भाई, तुमें क्या लगता है, कि अगर तुम लोगों ने मुझे छोड़ दिया, तो मैं यहां से भाग कर जाऊंगा, और उन दोनों से बदला लूँगा, नहीं मेरे भाई, अगर तु तो मैं यहां से जाऊंगा, और तुम लोगों को एक एक लाख रुपए देकर यहां से गायब हो जाऊंगा, गायब, पैक इते हैं, मेरी गाड़ी में हैं, हमें दुबारा से वहीं चलना होगा, जहां से हम आये थे, मैंने पांच लाख रुपए पहले से ही बैंक से निकाल कर रख लिये थे क्या पता था कि वो पैसे ऐसे काम आएंगे चले मुझे एक दिनी कैसे मेजाय था उसमें लिखा था कि खुदा को अगर हसाना हो तो उसे अपने फ्यूचर प्लैंस बता दो खुदा सोर जोर से हसता है इस समस का मतलब मुझे आज समझ में आया कि ये पांच करोड रूपए मेरी ही किस्मत में लिखे दे चाहे कोई कितने भी प्लैंस बना ले लेकिन असली प्लैंस वही चलता है जो खुदा ने बनाया है हम सब के लिए लेकिन असली प्लैंस बनाया है लेकिन प्लैंस बनाया है लेकिन शेंस बनाया है झालserी सिरी में झाले हिर जूज मुदर मिस अमायके नरी यह हमritis बिप शित दूध मेंले हिरे प्युक्ष्ष्ष्ट्च के जह के लिए है, विए है कि जह रखके लिए है टुक्ष्टिय खब करते हैं झाली है अब ज़रा मुझे बताओगे कि ये सब कुछ क्या हो रहा है ये मेरे पीट पीछे ये सब क्या चल रहा है तुम क्या समझ रही थी कि मैं यहां तक नहीं पहुँश सकता बलो देखो सोनिया मैं तुम्हारी बहुत इज़त करता हूँ और हमेशा से तुम्हें पसंद भी बहुत करता हूँ इसलिए महरबानी करके इस इज़त और पसंद को नफरत में बदलने के लिए मुझे मजबूर मत करो और इसी वक्त जितनी जल्दी हो सके सब कुछ बोल दो मुझे मिली हुई लगती है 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 तुम्हारी तरह बी अर बार से नहीं आई है समझी अगर मैं बात कर रहा हूँ तुम बीच में कभी मत बोलो हां सोनिया अब तुम कुछ बोलोगी या मुझे बुलवाना पड़ेगा सुल्तान भाई आप मेरी इस्द करते हैं मैं भी आपकी दिलो जान से इस्द करते हूँ मुकादम यहां पे पैसे लेके आया था मेरे और विक्रम के अलावा एक और शक्स भी यहां पर था जो आपकी कंपनी में काम करता था करनोपरोय करनोपरोय और विक्रम छुपे हुए पराने दोस्त थे दोनों की पैसे देखकर पैसो के ऊपर नियत खराब हो गई और उन दोनों ने प्लान किया कि वो पैसे लेकर यहां से भाग जाएंगे उन्होंने उन्होंने मुकादम को माह टाला जब मैंने मैंने उन दोनों को रोकने की कोशिश की दोनों ने मुझे ऊपर वाले कमरे में बंद कर दिया फिर करन ने विक्रम को गन पॉइंट पर लिया और उसे यहां से लेकर चला गया मैंने अपने कमरे का दर्वाज़ तोड़ दिया अपनी कार में दोनों को दोनों को फॉलो करने की कोशिश की लेकिन वो दोनों मेरी पहुत से बहुत दूर तक जा चुके थे सुल्दान भाई मैं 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 कुछ ने कर पाई और फिर वापस आ गई बस सोनिया अगर तेरी बात आगे जाके कही गलत निकली तो तुम इतना याद रखना कि मुझसे बुरा तुम्हें इस दुनिया में और कोई दिखाई नहीं देगा भर वाई जाखना कि बख्याच मुझसे बख्चरा तुम्हें एए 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 रशीद समाल इसे मुझे पहले से ही मालूम था ऐसा कुछ होने वाला है लेकिन साला इतना कुछ गरबढ होने वाला है ये मुझे मालूम नहीं था आप क्या किरो तुम्हारे साथ सुनिया मैं सिचोशन को समा सकता हूँ लेकिन और विक्रम अगर करण से बच भी गया तो मैं माडा लूँगा उसको तुम तो बहुत अच्छी तरह जानती हो कि मैं तुम्हारी कितनी इज़त करता हूँ और मुझे तुम्हारी कितनी फिकर रह करते हैं कि रिलैक्स कि फिकर मत करूं मैं हुना मैंने तो विक्रम से पहले ही कहा था एं विक्रम सुनो सुनिया तो ना तुम्हारे बिल्कुल लायक नहीं है लेकिन खैर जो हुआ सो हुआ मैं चलता हूँ अरे सुनिया एक बात तो मैं तुम्हारे बताना भूली गया तुम मेरे पांच करोड रुपियों की बिल्कुल भी फिकर मत करना क्योंकि वो मेरी लीगल कमाई है इन लीगल नहीं उन रुपियों का हर एक नोट जो है न उसका नमबर CID के पास रेजिस्टर्ड है और अगर किसी ने उन रुपियों में से एक रुपिया भी खर्चा करने की कोशिश की ना तो वो पकड़ा जाएगा सिदा अंधर जाएगा ज्बग हाएगा ि किर खर्चा कि येऊ जन तक की येल मेलुप एक्या जाएंक रहतले ही आएगा क्भार प्णकिक हुई हाएगा घंप हाए такое खर्चा हुई हाएगा हुई हाएगा हुईॉ यव़भा वशईSmद वाख और एपयाँ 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 हÍ ठाइब हु हुँ हु हुँ हु न भो हु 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 हुँँँँँँँँढ नहीं... सुल्टान भाई की बात सुनकर तो सुनिया जैसे पागल ही हो गई थी उसे लगने लगा था किचिन पैसो के लिए उसने ये सब कुछ किया अपने पती को मारा, अपने भाई को मारा, मुकादम को मारा वो पैसे किसी के काम के नहीं है और सुल्टान भाई की बात दे बिल्कुल ठीक ही निकली मैंनों पैसों में से कुछ पैसे एरपोर्ट पर सिंगापुर की टिकेट खरीदने के लिए निकाले और मैं वहीं पकड़ा गया उसके बाद तो एपोर्ट अथोरिटीज ने आपको इंफॉर्म किया और वहीं पे बुला लिया अब एक गधे तुझे क्या लगता है कि सुल्तान कॉर्पोरेशन के मालिक सुल्तान भाई को चूना लगाना इतना असान है क्या पुलिस को तुने बच्चा समझके रखा है क्या मिनिस्ट्री लेवल से तेरा केस मेरे पास आया है सर इसका क्या मतलब हुआ इसका ये मतलब हुआ बॉस कि तेरे बहुत बुरे लगने वाले है तुझे क्या लगता है सोनिया ने विक्रम को मार डाला अपने सोतेले भाई को मार कर पागल होकर पागल खाने में चली गई तो कहानी खत्म हो गई कहानी शुरू हुई है बॉस तिवारी इस चिकने को अंदर डाल सुनो कुछ कहना चाहती हो क्या अगर तुमुझे उस गंदगी से नहीं निकालते तो मेरा क्या होता सोच कर पे डर लगता है रेश्मा तुमारी तकदीर में उस गंदगी से निकलना लिका था तुम निकल गई मैं तो सिर्फ एक जरिया बना कल तुम क्या थी उससे मुझे कोई लेना देना नहीं मगर आज तुम मेरे साथ हो तो ये सब कुछ भूल करने जाती रेश्मा सुल्तान भाई ने कहा तो धात उससे दो कड़ो रुपए ले ले और जाके नई जिंदगी शुरू कर मुकादम तो अल्ला के पास चला गया और जो एक बार अल्ला के पास चला जाता है वो वापस तो नहीं आ सकता ना और जिन लोगों ने मुकादम को अल्ला के पास भेजा उनका क्या उनका क्या से क्या मतलब अल्ला ने उनको सजा दी ना विक्रम को सुनिया ने मार दिया, सुनिया पागल होके पागल खाने चले गी, और वो लॉंडा, जिंदीगी बाद जेल में सड़ता रहेगा राशित क्या आप ये जानती हैं के मैं बीयर बैर में नाश्ती थी, मुझे रांड, रंडी और छिनाल जैसे नामों से बुलाया जाता था मुकादम ने मुझे उस दलदल से बाहर निकाला, उस गंदगी से बाहर निकाला, पाक और पवित्र किया, मान और समान की जिंदगी दी, लुट गई, मेरी वो दुनिया लुट गई, एक बात बताइए राशत, अगर आपकी कोई दुनिया लुट ले, तो आप क्या करेंगे? यह मत भूल रिश्मा, तेरे पेट में मुकादम का बच्चा है, और अगर पगड़ी गई तो, बर्च होंगी, लेकिन इस जुबान पे सुल्तान भाई का नाम कभी नहीं आएगा, सुल्तान भाई का नाम इस जुबान पे सिर्फ दुआओं के लिए आएगा, रिश्मा, ये काम करने से पहले, एक बार अपने आपको आइने में जरूर देख लेना, अगर तेरा दिल ये कहें, कि तु ये कर सकती है, तभी करना, क्या वज़ा थी तेरे जाने की, तेरे लोट के ना आने की, क्या वज़ा थी तेरे जाने की, तेरे लोट के ना आने की, आई है हावाए, तुझे है बुलाए, याद दुलाए, क्या वज़ा थी तेरे जाने की, तेरे लोट के ना आने की, याद जो आए, तुझे है बुलाए, कुछ ना खबर है तेरे जाने की, तेरे लोट के ना आने की, क्या वज़ा थी तेरे जाने की, तेरे लोट के ना आने की, सिया, बे सिया, ना, सिया, कितने मौसम गुजरे हैं, हम याद में तेरी तड़ पे हैं, चांद नी आके कहती हैं, आते जाते कहती हैं, कितने मौसम गुजरे हैं, हम याद में तेरी तड़ पेलें, चांद नी आके कहती हैं, आते जान की गंदी हैं, आते दे सहारां, बस एक नजारां, कब तक यू तरबाएगां, क्या वजा थी प्यार जताने की, तेरे लट के ना आने की, क्या वजा थी तेरे जानेगी, क्या वजा थी तेरे लट के ना आने की, गीता कॉलने पुलिस्टेशन, आने बाएगां, क्या वजा थी तेरे खुलुफ। और ये तू तापज कापटें जनाव, एस अच्चो साब्दा ओफिस किते हैगा? एसे चो साब्दा अफिस किते हैगा? मेरा अपॉइन्मेंट हैगा सिद्धे जाके सज्जे अतनो मुर जनाव एसे चो साब्दा ओफिस को अनू अथी मिलेगा शुक्रिया प्लिपने जे लूगे लेभाने प्लिपस, कि अब दो पांगल किया है, क्या मजदा काई है, एए, कोण है तुम, पांगल हो ग्या, क्या मजदा कै एए, एए, क्या मंजदा कै, एए, क्या मजदा कै, हाः, एए, एए, छो इए, डीदल हो, एए यह, यही अब फिच्चन किसले हाँ, मैंने क्या पिगा राहँ, क्यूदा कै, होजद因 क्या तुम, एए, डानो शूट ट्मी में, एए, इस्पक्टर, हवल्दार, इस्पक्टर. आघए बबने! अरे बवाल हो गया यह तो एकने गुली माड़ दी ओ करन जो छोरा था ना उसे क्या मैडम हिंदी फिल्म में आप बहुत देखती है खून भरी मांग तुम्हें पता है तुम्हारा क्या अंजाम होने वाला है मिनिस्टर साहब आकर आपके गले में फूलों की माला पैनाएंगे इतना बड़ा काम जो कर दिया है कानून को अपने हाथ में लेकर आूँ टेया है और और प्लीज मेंटेन साइलेंस इन दा कोट रूम तमाम सुबूत और गवाओं के बयानात को मद्दे नजर रखते हुए ये अदालत इस नतीजे पर पहुँची है कि रेश्मा सलाउद्दीन उम्र 26 साल दोशी है लेकिन पुलिस अधिकारियों और वकीलों की बहस को मद्दे नजर रखते हुए अदालत ये भी मानती है कि रेश्मा सलाउद्दीन की दिमागी हालत ठीक नहीं है और वो गर्वबती है इसलिए रेश्मा सलाउद्दीन को इलाज की जरुरत है लिहाज़ा अदालत ये हुक्म जारी करती है कि रेश्मा सलाउद्दीन को पागल खाने में दाखिल किया जाए और उनका पूरा पूरा इलाज करवाया जाए जैसे ही रेश्मा सलाउद्दीन ठीक हो जाती है इस केस को रियोपन किया जाए और केस की कार्यवाई दुबारा शुरू की जाए सुनिया चपिस नमबर वोड़ में है दस बचे की बाद उसके कम्रे के असपास कोई आता जाता नहीं और पेस रिश्माद दस बचे की जाता जाता है येज़ दो हमें है उसके की जाता है व्यक्वावा थे लूगा है लगया, है लूगा है का लगया है व्यूख व्यूख उप्यू लगया है हुँ, हुँ... पाँ... हुँ... हुँ, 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 हुँ. साया तेरा जो मुझको अब यू नजर आए बीते पलों की आदे मुझे यू तरपाए आँखों के अश्कों में दिल डूब मेरा चाए महरूमियों के आलम में मिले मुझे तू दूआए करूम मेनी दर्कणों को जिन्दा मैं करूम जिन्दगी को जिन्दगी करूम जिन्दगी को जिन्दगी कहूँ चाहा तुम्हे था इतना तुमने न जाना कितना दिवानगी की हद तक मैंने किया था उतना यादों में तेरी अब तक जलता रहा हूँ मैं अब दर्द भरी ये जिन्दगी मेरी हस्रते भी तुझ में है मेरी आश्की भी तुझ में है मेरी जिन्दगी भी तुझ में है मेरी जाम मिले मुझे तू तू आये करू मेरी दरकनों को जिन्दा मैं करू जिन्दगी को जिन्दगी कहूँ जिन्दगी को जिन्दगी कहूँ झाल